GAON FUND और consolidated GAON FUND. UP revenue code के अंतर्गत जो भी पैसा ग्राम सभा, ग्राम पंचायत या फिर भूमि प्रबंधक समिति को मिलता है, वह सारा पैसा ये GAON FUND में क्रेडिट कर देते हैं। लेकिन सेक्शन 67 के अंडर जो पैसा डैमेजेस और कंपनसेशन के तौर पर रिकवर किया जाता है ग्राम सभा, ग्राम पंचायत और भूमि प्रबंधक समिति द्वारा, वह वह पैसा GAON FUND के बजाय Consolidated GAON FUND में क्रेडिट करते हैं। तो मान लो ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, भूमि प्रबंधक समिति, इनके द्वारा सारा पैसा जो है जितना भी है वह GAON FUND में क्रेडिट कर दिया जाता है। लेकिन जो पैसा सेक्शन 67 के अंतर्गत आ रहा हो वह पैसा ये Consolidated GAON FUND में क्रेडिट करेंगे, ना कि GAON FUND में। Consolidated GAON FUND हर डिस्ट्रिक्ट के लिए बनाया जाता है, हर डिस्ट्रिक्ट के लिए एक Consolidated GAON FUND बनाया जाएगा। कौन कौन से अमाउंट्स इसमें क्रेडिट किए जाते हैं, कहाँ कहाँ से पैसा आता है इसके अंदर। एक तो हमने ऊपर ही देखा सेक्शन 67 के अंडर ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, भूमि प्रबंधक समिति को जो डैमेजेस और कंपनसेशन रिकवर करते हैं ये, वह ये Consolidated GAON FUND में क्रेडिट करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे देखा था, ये Consolidated GAON FUND में क्रेडिट करते हैं सेक्शन 67 के अंडर जो पैसा रिकवर होता है। दूसरा, सेक्शन 67 के अंदर मान लो 1 करोड़ रुपए ट्रांसफ़र हुए हैं, तो 1 करोड़ का मैक्सिमम 25% तक, 25 लाख तक, और जो है वह ग्राम पंचायत जो है कलेक्टर को कंट्रीब्यूट करेगी। Contribution received by collector, the gram panchayat will pay to collector maximum 25% of amount credit under section 67। और इसके अलावा क्या क्रेडिट, किस तरह का पैसा जमा होता है, such other sum amounts as may be prescribed, या फिर कोड में और कोई अमाउंट्स प्रेस्क्राइब किया हो वो भी Consolidated GAON FUND में क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब इस पैसे का इस्तेमाल क्या होता है, Consolidated GAON FUND का इस्तेमाल होता है, पहली बात तो ये कलेक्टर द्वारा ऑपरेट किया जाता है। इसका इस्तेमाल होता है जो लॉयर्स होते हैं, पैनल लॉयर्स वगैरह, ये सब, इनकी फ़ीस, इनके अलाउंसेस में खर्च होता है। या फिर ग्राम पंचायत और भूमि समिति जो है इसके द्वारा या इसके अगेंस्ट कोई सूट या फाइल एप्लीकेशन वगैरह हो, उसके एक्सपेंसेस में, उसके खर्चे में इस्तेमाल होता है। या फिर जो कॉमन यूटिलिटी की लैंड है उनके डेवलपमेंट में जो खर्चा आता है उसके लिए, जो जिस लैंड का सभी लोग इस्तेमाल कर सकें उसके डेवलपमेंट के लिए, या फिर स्टेट गवर्नमेंट द्वारा प्रेस्क्राइब किसी अदर तरह का पेमेंट हो उसके लिए Consolidated GAON FUND का इस्तेमाल किया जाता है। रिवीजन के लिए पीडीएफ चाहिए तो वेबसाइट Desi LLB पे जाके ले सकते हैं।